मदरां तकम श्री संग को मिला ये तो समय समय की बाथ होती है लेकिन मैं आप सब को आज एक बात कहना चाहती हूं जो कई बार मन में आती है लेकिन आउसर नहीं होता लेकिन आज मुझे ऐसे लग रहा है कि आज का आउसर भी सही है मोका भी सही है तो आज ये बात कही ही जाए देखो भाई जब भी हम चेन्नई में जाते हैं तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी सादूसंत चेन्नई में गए और वो आनन भाई के घर पर ना गए हो ऐसा आज तक हुआ है कभी भी कोई भी सादू संत आये एक दिन या दो दिन का प्रवास तो आनन भाई विननती करके अपने घर पर तो रखते ही है अब हम कई बार जब अपा थे तब से लेकर तो अभी तक कई बार हम जब जब चेने ग गएं है तब आननभाई के घर पर जरूर गये हैं अब आपको एक दिशेष्टा बताती हूं हम जब आननभाई के घर पर जाते थे तो घर के सारे लोक तो हमें मिलते थे लेकिन एक ही व्यक्ति था जो घोली नजरी कौन थे कौन थे हमारे सुम्ति भैया जो पहले इतने बार हम उनके घर पर गये लेकिन सुम्ति भैया के कभी दर्शन हमको हुए नहीं पर देखो प्रसंग कैसा बना थी मोका आया लोगडाउन का हम उनके यहां पर गये थे दो दिन के प्रवास के लिए और उसी समय में मोदी जी की कुरुपा हो गई और पहला लोगडाउन कितने दिन का लग गया 21 दिन का लग गया और हम आनन भाई के घर में 21 दिन के लिए क्या हो गये कैद हो गये अब बताओ अब सुम्ति भैया जाय कहा बराबर है ना इतने दिन तो ओफिस का बहाना था लेकिन अब तो हमसे ही पाला पढ़ना था क्योंकि वो भी घर में और हम भी घर में तो हुआ ही ऐसा कि आज तक आनन भाई तो जुड़े हुए थे पुरा परिवार जुड़ा हुआ था लेकिन शायर लोगडाउन सुम्ती भाईया के लिए ऐसा कारीगर साबित हुआ कि उनका और हमारा आमना सामना ह हुआ और कहते हैं कोई भी विक्ति जब एक बार संतों के सानिध्य में आता है तो थोड़ा तो परिवर्तन उसमें अवश्य होता है और जिस सुम्ती भाईया को हमने कभी घर जाकर भी नहीं देखा आज तब से लेकर आज तक मुझे लगता है कि सुम्ती भाईया मेहने में दो बार तो हमारे पास में जरूर आते हैं दो बार से ज़्यादा ही आते हैं ये सब किस वज़े से होता है गुरू की कुरुपा पड़ो का आशिरवाद और आनन भाई और सुशिला भाई भी हमेशा कहते थे मारा सा कोई बात नहीं हम तो हमेशा आते हैं लेकिन अब ये प महावीर जन्मकल्यानक यहां मनाना है तो उस समय सुम्ति भया के मन की जो खुशी थी मेरे महारा सा आ रहे हैं मेरे महारा सा आ रहे हैं तो आनन भाई से लेकर छोटा शुब है वहां तक पूरे परिवार की जो खुशी थी सच कहते हैं हमारी भावना स्थानक में रुखने की हम जब तक मदरान तकम आयें हमने पहले ही कह दिया हम मदरान तकम आयेंगे स्थानक में रुखेंगे और महावीर जन्मकल्यानक होने के बाद एक दिन अपने घर लुकर विहार कर जाएंगे पर उनकी भक्ती और उनके भीतर की भाउना ने हमें मजबूर कर दिया कि हमने प्रवचन आदी सारे कारियतों स्थानक में रग दिये और हमारा आवास कहां पर रग दिया चलानी के घर पर रख दिया तो आपको बस एक ही बात कहना चाहती हूं कि व्यक्ति में परिवर्तन कब होता है कह नहीं सकते वो परिवर्तन की घड़ी कब किसके जीवन में आ जाए वो कह नहीं सकते इसलिए सत्संग करते रहे और अपने जीवन का परिवर्तन लाते रहे आज समस्त चलानी परिवार को बहुत बहुत साधुवाद देते हैं और साथ में मदरान तकम श्री संग को भी बहुत बहुत साधुवाद दे कर अपने शब्दों को विराम देती हूं ओम शान्ति